हे गाइस, कैसे हो आप लोग? Welcome back to our channel Chem Infusion. So देखो यहाँ पर जाम 2022 का जो फॉर्म निकल चुका है, तो आप लोगों को जाम के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैं यहाँ पर आपको जाम के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दूंगा। जो भी स्टूडेंट्स केमिस्ट्री का जाम के लिए 2022 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो दे, देखो यहाँ पर हम चलते हैं इस तरफ के। तो इस बार जो हमारा ऑर्गेनाइजिंग इंस्टीट्यूट है वो आईआईटी रुड़की है, राइट। ये वाला इंस्टीट्यूट अभी या जो इस साल का जो जाम का एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है। तो देखो ये तो नॉर्मल सी बात है कि टेस्ट पेपर कौन-कौन से जो सब्जेक्ट हैं यहाँ पर एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पर हमारा जो फोकस है ये है केमिस्ट्री के लिए, राइट, सी वाई वाला paper, right. Okay, that's very good. तो देखिए यहाँ पर आपको जो ध्यान देने वाली बात है कि एग्ज़ाम सीबीटी मोड में होगा, ये तो आपको मालूम है, बट जो एग्ज़ाम के क्वेश्चन टाइप किस तरह के आते हैं यहाँ पर लिखा गया है, राइट। तो एक्चुअली आपका जो क्वेश्चन आएंगे तीन प्रकार का आएगा। तो एक तो आएगा एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन एंड दूसरा आएगा एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन, राइट। तो एमएसक्यू क्या होता है ना, multiple select question, right, MSQ. That means आपको एक क्वेश्चन दिया होगा, उसमें चार ऑप्शन दिया होगा, तो उस चार ऑप्शन में शायद एक ऑप्शन सही होगा या फिर दो सही हो सकता है, तीन सही हो सकता है, या फिर चार से चार ठीक हो सकता है, राइट। मतलब मल्टीपल चॉइस होगा, राइट, मल्टीपल सिलेक्शन होगा। That means चार में चार ऑप्शन से मल्टीपल आंसर करेक्ट हो सकता है। अगर मान लो, सपोज कर लो एक क्वेश्चन दिया हुआ है, वहां पर option A and option B दोनों करेक्ट है, राइट, समझे। तो आप लोगों को दोनों ही दोनों आंसर को मार के आना चाहिए, option A and option B both को अगर क्लिक करके आओगे तब भी मार्क मिलेगा, नहीं तो मार्क नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये बात थोड़ा ध्यान में रखना है आप लोगों को। देखिए फिर चलते हैं आ, दूसरे टाइप को हम आ, जो आपको यहाँ पर Important dates जो है इसको दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो ये है थर्टी जो अगस्त 2021, इसमें आपका online registration and application form start हो गया है जाम का ऑफिशियल वेबसाइट में, ठीक है। uh, फिर लास्ट डेट है आपका अक्टूबर 11 तक, that means you have enough time, right, you have enough time. October 11 बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आपका एडमिट कार्ड निकलेगा जनवरी 4 में, ठीक है। एंड आपका जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है वो फरवरी 13 को है, राइट, फरवरी 13 को है। और अनाउंस कब होगा रिजल्ट? मार्च 22 को, ट्यूसडे को आपका रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा, राइट। तो ये था कुछ थोड़ा सा information about the schedule of the exam, right. इसका eligibility criteria क्या है उसके ऊपर थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, जो भी जाम का एग्ज़ाम देगा उसके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए, वो तो मैंडेट है, मास्टर डिग्री करोगे तो बैचलर डिग्री होना ही चाहिए। और यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो कि आप लोग कि अगर आप जनरल हो या फिर ओबीसी कैटेगरीज में आते हो तो आपका जो परसेंटेज होना चाहिए डिग्री में वो 55% होना चाहिए। आप फिर अगर आपका ग्रेडेशन सिस्टम था तो फिर आपका 5.5 होना चाहिए आउट ऑफ 10, राइट। तो वैसे ही अगर आपका एस टी एस सी है या फिर आप पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में आते हो तो फिर आपका जो परसेंटेज वो 50% हो, आ, होने से हो जाएगा, या फिर आपका जो ग्रेड है that must be 5.0, right. Okay, that's good. फिर यहाँ पर थोड़ा बात कर लेते हैं कि पैटर्न ऑफ टेस्ट पेपर कैसे रहने वाला है, ठीक है। तो पैटर्न ऑफ टेस्ट पेपर मतलब जो पेपर आप देने वाले हो वो तीन आवर का है, राइट, तीन घंटे का एग्जाम है, उसमें सौ मार्क का क्वेश्चन गिरेगा, साठ क्वेश्चन आएंगे। तो वो साठ क्वेश्चन तीन सेक्शन में डिवाइड है। तो सेक्शन ए यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो, राइट, यहाँ पर जैसे देख सकते हो ये section A, section B and section C. तो section A, section B, section C क्या होता है? तो सेक्शन ए में आपका एमसीक्यू क्वेश्चन गिरेगा, सेक्शन बी में आपका एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन गिरेगा, एंड सेक्शन सी जो है वहां पर NAT type question, that means numerical type question गिरेगा। That means वहां पर कुछ भी ऑप्शन नहीं दिया रहा होगा आपको, जस्ट आंसर uh, मतलब खुद से निकाल के वहां पर लिखना है, राइट, ठीक है। That means कोई भी प्रॉब्लम दिया है उसका आंसर आपको खुद से न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन मतलब न्यूमेरिकल सॉल्व करना है, फिर जो आंसर आएगा वहां पर आपको डाल के आना है, ठीक है ना। तो सेक्शन ए में आपका क्वेश्चन गिरेगा थर्टी क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन में से दस क्वेश्चन आएगा एक मार्क वाला एंड बीस क्वेश्चन आएगा टू टू मार्क्स वाला, ठीक है ना। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर जो ए बी सी सेक्शन तीनों सेक्शन है, नेगेटिव मार्किंग सिर्फ और सिर्फ सेक्शन ए में होगा, right. Section B and section C में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और सेक्शन ए में नेगेटिव मार्किंग का स्कीम क्या है, एक जो एक मार्क वाला जो क्वेश्चन है, अगर वहां पर आप कोई भी गलत करते हो, गलती करते हो, रॉन्ग आंसर देते हो, तो वहां पर आपका वन बाई थ्री मार्क डिडक्ट होगा, राइट। ये ध्यान में रखने वाली चीज है। अगर आप कोई भी दो मार्क वाला क्वेश्चन को रॉन्ग अटेम्प्ट करके आते हो मतलब सेक्शन ए में, ठीक है। तो वहां पर आपका two by three mark deduct हो जाएगा, ये ध्यान रखने वाली चीज है। एंड सेक्शन बी में आपका आ, दस क्वेश्चन गिरेगा जो कि एमएसक्यू टाइप है। मतलब मैंने पहले भी एमएसक्यू टाइप क्या है बताया है कि आ, एक क्वेश्चन जिसमें आपका चार ऑप्शन दिया होगा बट बोल नहीं सकते उसमें एक ही सही है या फिर उससे ज़्यादा सही है, ठीक है। मतलब डेफिनेटली एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन में ऐसा दिखा गया है कि हर बार दो या तीन ऑप्शन सही ही रहता है, तो आपको पूरा करेक्टली जो जो सही है, मतलब लेट से एक क्वेश्चन दिया है उसमें A and B option are correct, right. अगर आप ए एंड बी बोथ को टिक करके आते हो फिर आपको मार्क मिलेगा, नहीं तो मार्क नहीं मिलेगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस मार्किंग का चांस नहीं है, राइट, सेक्शन बी में। ओके, तो ये एमएसक्यू वाला जो क्वेश्चन है ये थोड़ा डिफिकल्ट रहता है क्योंकि सही से गैस करके लगाना पड़ता है, सही नॉलेज होना पड़ता चाहिए, ठीक है ना। अगर आपका सही नॉलेज नहीं होगा किसी चैप्टर पे, थोरोली आप क्लियर नहीं हो चैप्टर को, तो फिर आपका एमएसक्यू टाइप क्वेश्चन में ज़्यादा अच्छा नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो इसीलिए ये बोला जाता है कि स्टूडेंट को जब भी मैं भी बोलता हूँ कि आप ना पूरा डिटेल्स में जाइए, राइट। जो एंट्रेंस के प्रिपरेशन करने के टाइम आप जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो उसको डिटेल में जाइए, ताकि आप ये जो एमएसक्यू वाला आ, जो पर्सन है ना उसको अच्छे से अटेम्प्ट करके आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दस दस क्वेश्चन है, ठीक है ना। एंड तो ये वाला आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ये दस क्वेश्चन ऐसे तो छोड़ के नहीं आ सकते हो ना, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट को चलते हैं। तो फिर test schedule and application fee, right. तो टेस्ट का जो स्केड्यूल होता है वो हमेशा ऐसा ही रहता है कि जो आफ्टरनून में आपका जो केमिस्ट्री का पेपर आता है, राइट, तो केमिस्ट्री वालों ये देख लो कि आफ्टरनून में आपका एग्जाम आएगा थर्टीन फरवरी को, ओके। तो फिर ये जो जो फी स्ट्रक्चर है ये वाला इम्पोर्टेंट है। जो female and all categories like S T, S C and P W D, उनका जो टेस्ट पेपर का जो पेपर के लिए फी होगा वो सेवन फिफ्टी होगा एंड ऑल अदर्स के लिए पंद्रह सौ रुपया लगेगा भैया, ठीक है। अगर आप यहाँ पर है कि आप एक से भी ज़्यादा टेस्ट कर सकते हो, अगर आपका एलिजिबिलिटी हो रहा है किसी अदर सब्जेक्ट का भी एग्ज़ाम अपेयर करने के लिए, तो आप दे सकते हो दोनों टेस्ट पेपर को एक साथ, राइट। तो अगर आप दो टेस्ट पेपर को चूज करते हो तो फीमेल के लिए and all categories like S T, S C, P W D के लिए एक हज़ार पचास रुपया पड़ेगा। एंड आपका अगर आप ऑल अदर्स में जाते हो, दैट मीन्स जनरल वगैरह, तो आपका दो टेस्ट पेपर के लिए इक्कीस सौ रुपया पड़ेगा भैया जी, ठीक है। नेक्स्ट को चलते हैं। तो फिर हाउ टू अप्लाई, कैसे अप्लाई करोगे यारो ना, यहाँ पर लिखा गया है एप्लीकेशन प्रोसीजर का एक पैराग्राफ लिखा गया है फुल टू फुल, कैसे अप्लाई करना है आप चाहो तो पढ़ सकते हो। तो पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, पहले तो आपको जाके ये जो वेबसाइट दिया गया है ना H T T P S jam I I T R dot S C dot in, इसमें लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा ये इतना बड़ा वेबसाइट छोड़ दो, बस IIT JAM 2022 सर्च कर लो गूगल में, टॉप में आ जाएगा, ठीक है। वहाँ पर क्लिक करके आप जाके अप्लाई कर सकते हो। पहले आपको क्या करना पड़ेगा ना हो, ओके, आपका नाम एंड वैलिड ईमेल एड्रेस के साथ मोबाइल नंबर देके पहले रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के बाद आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। अगर आपको फॉर्म फिलअप करने में कोई भी दिक्कत है, आप बोल सकते हो कि मैं एक स्टेप बाय स्टेप वीडियो लेके आ जाऊंगा, आपको बता दूंगा वहां पर कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म फिलअप करना है, किस किस चीज़ों पे ध्यान देना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिर आप देख सकते हो कि नीचे आपका जो डॉक्यूमेंट्स के लिए दिया रहा है, ठीक है ना, यहाँ पर देख सकते हो कि लिखा गया है कि photograph requirement, right, photograph requirement, photograph के लिए कौन सा कौन सा रिक्वायरमेंट है। तो यहाँ पर लिखा गया है passport size photo 3.5 centimetre width 4.5 centimetre height, ये वाला, ठीक है ना। एंड कलर होना चाहिए एंड रिसेंट फोटोग्राफ होना चाहिए, ठीक है, एंड जेपेग फॉर्मेट में होना चाहिए, ये वाला चीज़ें सब लिखा गया है यहाँ पर। और आपका जो पिक्सल साइज होना चाहिए 240 से three, two forty into three twenty, ये मिनिमम एंड मैक्सिमम के कितना होना चाहिए ना, 480 into six forty pixels, right. And आपका जो इमेज का रेंज होना चाहिए 50 के बी पी एस से 200 के बी मत, आ, के अंदर, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पर कुछ सिंपल दिखा गया है, ये वाला एक्सेप्टेबल है, ऐसे पूरा स्ट्रेट होके बैठना पड़ेगा वाइट बैकग्राउंड लगा के, ठीक है। तो ये वाला रॉन्ग है, तो इसको ध्यान देना है आप लोगों को बस। आ, वैसे ही सिग्नेचर, सिग्नेचर के लिए यहाँ पर एक आ, बहुत ही आसान सा मेथड दिया है कि आप एक लो, एक आ, मतलब आ, सादा पेपर लो, उसमें 2 सेंटीमीटर हाइट एंड 7 सेंटीमीटर का width, right, that means 2 centimetre का हाइट एंड 7 सेंटीमीटर का विड्थ रख के एक बॉक्स बना लो। बॉक्स बनाने के बाद उसके अंदर आप सिग्नेचर कर लो। सिग्नेचर करने के बाद याद रखना, सिग्नेचर हमेशा ब्लैक और ब्लू पेन से करना है, राइट। एंड uh, करने के बाद आप एडोब स्कैनर लो या फिर कोई भी स्कैनर आप यूज करते हो, स्कैनर लो, फिर उसको स्कैन कर लो। मतलब स्कैन, स्कैन करने के बाद आपको क्या करना है ना, उसको क्रॉप करना है, ठीक है ना। आपने जो बॉर्डर दिया है ना, उस बॉर्डर के हिसाब से आपको क्रॉप कर लेना है, आपका काम हो जाएगा। फिर उसको सीधा ला के आपको आ, मतलब वहाँ पर भर देना है, ठीक है ना। And it must be JPEG का फॉर्मेट, नॉर्मली आपका जो आता है जेपेग फॉर्मेट में ही आता है, ठीक है। और मैक्सिमम इमेज साइज होना चाहिए 160 cross 560 pixel and minimum होना चाहिए 80 इंटू 280 पिक्सल। एंड आपका इमेज साइज जो होना चाहिए, फाइल साइज जो है 50 के बी से 150 के बी के अंदर होना चाहिए। ये कुछ दिया है आपका जो एक्सेप्टेबल सिग्नेचर, ओके, ये जो दिया हुआ है ये सब अनएक्सेप्टेबल है, देख सकते हो कि इसका ये आगे निकल गया है, ठीक है ना। ये सब कैपिटल में लिखा हुआ है, कैपिटल में नहीं लिख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर डार्कन हो गया, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है ना। ओके, यहाँ पर और क्या, यहाँ पर इसका निकल गया है, ठीक है, इसका इतना छोटा सा है, ओके। यहाँ पर इसका सिग्नेचर ये आ, मतलब बैकग्राउंड में हेलो वर्ल्ड करके कुछ लिखा हुआ है, इसका थोड़ा भी बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, बस इसको ध्यान रखना है, ऐसे आपको लिखना है अच्छे से, ठीक है, पूरा फुल करके, ठीक है ना। Okay, let's move to our next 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 one. तो अभी सिलेबस के तरफ देख लेते हैं। तो आपका फिजिकल केमिस्ट्री में एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर यहाँ यहाँ से आप देख सकते हो क्या क्या है, gaseous state, liquid state and solid state, chemical thermodynamics, chemical and phase equilibria, electrochemistry, chemical kinetics, adsorption and spectroscopy ये दिया रहा है। एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको basic concept in organic chemistry and stereochemistry and organic reaction mechanism and synthetic application. देखो यहाँ पर ना बिल्कुल ही आपका नेम्ड रिएक्शन जितने भी है सब मेंशन्ड है, राइट। आपको ज़्यादा बहुत कुछ पढ़ना नहीं है, जो भी नेम्ड रिएक्शन है यहाँ पर उस नेम्ड रिएक्शन को अच्छे से पढ़ के जाओ, ठीक है ना। सिलेबस के बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं गिरता है, जाम है भाई, कोई दूसरा एग्जाम नहीं है, राइट। बोर्ड का एग्जाम नहीं है कि यहाँ इधर से उधर पका दिया, ठीक है, इधर से उधर डाल दिया एग्जाम में कुछ भी करके, ऐसा नहीं है। बट आपको स्ट्रिक्टली, जो आपके पास टाइम नहीं है तो स्ट्रिक्टली फॉलो करना है आपको क्या सिलेबस, ठीक है। तो ये क्वांटिटेटिव ऑर्गेनिक एनालिसिस है, natural product, aromatic and heterocyclic chemistry, छोटा चैप्टर दिखता है लेकिन यहाँ से क्वेश्चन एक दो गिरता है, ठीक है। फिर पीरियोडिक क्लासिफिकेशन है आपका, एक्सट्रैक्शन ऑफ metals metallurgy part, फिर chemical bonding and shapes of molecule, बहुत ही बड़ा चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Main group elements S and P, फिर डी ब्लॉक एलिमेंट है, बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, इंस्ट्रूमेंटल मेथड ऑफ एनालिसिस है, ठीक है। तो यहाँ पर एनालिटिकल केमिस्ट्री भी है, ठीक है। तो इतना पार्ट आपको अच्छे से कवर करके जाना है, स्ट्रिक्टली फॉलो करना है सिलेबस, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही था, जो भी इम्पोर्टेंट पार्ट्स है मैंने कवर करवा लिया। और आपको अगर कुछ भी और जानना है तो आप कमेंट कर सकते हो नीचे down the box. And sorry for my bad Hindi, okay. तो आ, ये बात थी। अगर आपको और कुछ जानना है तो आप भी पूछ सकते हो उसमें। एंड uh, हमेशा स्टूडेंट्स पूछते हैं कि कहाँ से प्रिपरेशन शुरू करें, जो प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी है, राइट। तो अगर आपको प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी चाहिए तो I will make a very good and well explained preparation strategy for you so that your preparation would be easier, right. Okay, so that part I can cover it. And uh, जो मैक्सिमम पार्ट है यहाँ पर हमारा क्लासेस शुरू होने वाला है, तो बी श्योर कि आप ये चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो and be with us right till the end. We are going to rock on boys and girls. So bye bye, see you in the next class.